हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार। jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। इस अंक में हम बात करेंगे singh rashi के लिए। singh rashi के जातक क्या विशेष उपाय करें अप्रैल के महीने में। देखो, पूरा विश्व एक भयंकर बीमारी से गुजर रहा है। पूरे विश्व में ये बीमारी किस प्रकार से आतंक मचा रही है, किसी से छिपा नहीं है। आज इस अंक में हम ऐसे उपाय बताने का प्रयास करेंगे जो आप अपने घर में आराम से बैठे-बैठे कर सकें। singh rashi है, अपने आप में एक बहुत विशाल राशि होती है। हजारों लाखों लोग इस राशि से संबंध रखते हैं, लेकिन राशि का राशिफल हम आपको कदापि नहीं बताते हैं। केवल आपकी राशि के हम उपाय आपको पिछले कई सालों से बताते आ रहे हैं। अब देखिएगा, जैसे राशिफल की हम बात करें तो हम कैसे कह सकते हैं कि इस राशि के जातकों को ये इनाम मिलेगा, इस राशि के जातकों की यात्राएं ऐसी होंगी, इस राशि के जातकों को वो नुकसान होगा या ऐसा होगा, कैसे कह सकते हैं? क्योंकि लॉकडाउन है। तो वो राशिफल का महत्व मुझे कभी पहले भी नहीं जचा और आज भी नहीं जचता। हाँ, हर महीने गोचर गति से ग्रहों का परिवर्तन होता ही होता है, उसके हिसाब से हमें क्या विशेष उपाय करने चाहिए वो हम आपको ज़रूर बताते हैं। किसी भी अच्छे उपाय को करने से या कोई प्रेयर करने से कोई हर्ज नहीं होता। अब राशि राम जी की वही है, रावण की वही है, कृष्ण जी की वही है, कंस की वही है। तो एक नाम के लाखों करोड़ों लोग होते हैं, उसी नाम के बहुत लोग बेचारे रंग होते हैं और उसी नाम के लोग राजा भी होते हैं, मध्यम परिवार में भी होते हैं। तो ये कह पाना बड़ा मुश्किल है कि एक राशि के साथ एक सी घटनाएं घटना असंभव सा लगता है। खैर, अब मैं अपने सब्जेक्ट पर आता हूँ, अपनी बात पर आता हूँ। singh rashi के जो जातक हैं उनका स्वभाव बहुत अच्छा होता है। आप वायदे के इरादों के सब पक्के होते हो। और singh rashi के जो स्वामी हैं वो सूर्य हैं। सूर्य आत्मा के भी कारक हैं, पिता के भी कारक हैं। सूर्य आपके बलाबल को भी बढ़ाते हैं। और आपके लिए ये खुशखबरी भी है कि सूर्य सब राशि में आए, यानी कि उच्च राशि के आ रहे हैं। सूर्य उच्च राशि के आ रहे हैं, सब राशि के नहीं, उच्च राशि के आ रहे हैं। इस महीने कुछ ग्रहों की गोचर गति क्या कह रही है, क्या ग्रहों का परिवर्तन है, थोड़ा सा मैं आपको वो भी समझा देता हूँ, सुनिए आप। सूर्य से ही शुरू करते हैं, आपके स्वामी से। सूर्य मीन राशि में चल रहे हैं और तेरह अप्रैल से सूर्य मेष राशि में आ जाएंगे। सूर्य अप्रैल में बारह तेरह दिन दूसरी राशि के हैं, मीन के हैं, और उसके बाद सूर्य उच्च राशि के हो जाएंगे तेरह अप्रैल से। अब सूर्य उच्च राशि के होंगे, जाहिर सी बात है कोई भी ग्रह को पावर मिलती है या किसी व्यक्ति को भी पावर मिलती है तो कहीं ना कहीं उसके जीवन में कुछ अच्छा ही होता है, उस पावर का उसको फ़ायदा मिलता है। अब मंगल मकर में है, बुध फिलहाल कुंभ में है, लेकिन सात अप्रैल से बुध मीन में चले जाएंगे। गुरु आपको मालूम ही है कि तीस मार्च से गुरु तकरीबन नब्बे दिनों के लिए मकर राशि में प्रवेश कर गए हैं। शुक्र अट्ठाईस मार्च से शव राशि के, वृषभ राशि के हो गए हैं। शनि आपको मालूम ही है कि मकर में चल रहे हैं, राहु मिथुन में है। ये ग्रहों का गोचर सभी के लिए शुभ नहीं होता है और सभी के लिए अशुभ भी नहीं होता। इसलिए आप कभी भी मत डरा करें कि मेरी ये राशि है, मेरी आ, singh rashi है, मेरी LEO rashi है तो मेरे ऊपर ये हो जाएगा। मतलब घबराने की आवश्यकता नहीं, बस सतर्क रहिए और अच्छे से नेक काम करते रहिए, ईश्वर सब ठीक रखेगा। हम इस वीडियो में खास तौर से वो उपाय आज बताएंगे जो आप आराम से घर में बैठ के कर सकते हैं। अमूमन मेरी पिछली भी वीडियो आप देख लीजिएगा, मेरा यही प्रयास रहता है कि ऐसी वीडियो बनाई जाए, ऐसे उपाय बताए जाएं जो घरेलू हों, बहुत सस्ते हों और हम अपने घर में बैठकर आराम से कर सकें। कभी भी दर्शकों को किसी उपाय करते समय किसी का अहित नहीं करना चाहिए। कभी भी ऐसा उपाय ना करें जिससे किसी का नुकसान हो या पैसे का दुरुपयोग हो। अब आइए हम बढ़ते हैं, आपकी राशि के स्वामी हैं सूर्य, हमें क्या उपाय करने हैं। ये उपाय कौन कर सकता है जो मैं बता रहा हूँ? जिन जातकों की singh rashi है या जिन जातकों का सिंह लगन है, दोनों ही ये उपाय कर सकते हैं, किसी तरह का कोई नुकसान नहीं है। कट दोबारा से फिर लेना यहाँ से, फिर मैं दोबारा से बता रहा हूँ, यहाँ से लेना। ये उपाय जिन जातकों की singh rashi है या जिन जातकों का सिंह लगन है, वो जातक ये उपाय आराम से करें। अब देखो, आपकी राशि है, आपकी राशि के स्वामी हैं सूर्य। सूर्य प्रतापी होते हैं। टोटल बारह राशि होती है, बारह राशियों में सूर्य को एक राशि मिलती है सिंह लियो, और एक राशि मिलती है चंद्रमा को कर्क। बाकी सभी ग्रहों को राहु केतु को छोड़ करके दो दो राशियां प्राप्त होती हैं। आपकी हथेली में भी रिंग फिंगर के नीचे सूर्य पर्वत होता है, सूर्य माउंट होता है, सूर्य रेखा होती है। अब हमें क्या उपाय करने हैं, आइए हम आपको बताते हैं।
हमें कितने रविवार अप्रैल के महीने में मिल रहे हैं हम आपको ये बता देते हैं। आपको मालूम भी है, पाँच अप्रैल, बारह अप्रैल, उन्नीस अप्रैल और छब्बीस अप्रैल, चार संडे आपको मिल रहे हैं। हमें ये उपाय केवल रविवार के दिन करने हैं। केवल एक दिन भी अगर आप कर लेते हैं तो आपको प्रभाव अच्छा नजर आएगा। अब देखिए, सुबह सुबह उठें, स्नान आदि से निवृत्त होकर के सूर्य भगवान की साधना करें, क्योंकि आपके ही राशि के स्वामी हैं सूर्य। और सूर्य साधना से वैसे भी हमारे शरीर के अंदर ओज तेज की मात्रा बढ़ती है और विटामिन डी बढ़ती है। जी, सूर्य सूर्य के अंदर विटामिन डी भी तो है, सूर्य धूप के अंदर। तो इस वक्त वो चीज़ें खाएं जिनमें विटामिन ए, बी, सी और डी ज़्यादा हो, प्रयोग में लाएं। इस बीमारी के लिए भी जो चल रही है और अपनी राशि के ख्याल से भी। सूर्य स्नान जरूर कीजिएगा। सुबह सुबह उठ करके सूर्य की साधना कम से कम तीन माला गायत्री मंत्र की करें, या ओम ह्रीं सूर्याय नमः, ओम ह्रीं सूर्याय नमः, इस मंत्र की तीन माला रुद्राक्ष या लाल चंदन की माला से हर रविवार आप लोग किया करें। दूसरी बात, रविवार के दिन ही तांबे के लोटे में थोड़ा मीठा मिला करके, गुड़ आदि मिला करके सूर्य भगवान को जल दीजिएगा, ओम ह्रीं सूर्याय नमः बोलते हुए। तांबे के जो बर्तन हैं उन्हें प्रयोग में लाइए, उनमें जल पीजिएगा, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तांबे का कोई कड़ा हो तो हर रविवार तांबे का कड़ा दाहिने हाथ में ज़रूर पहन के रखिएगा। धातुओं का प्रभाव हमारे जीवन में हमारे ऊपर अत्यधिक आता है, समझे आप। दूसरी बात, एक चीज़ और बताएं आपको, काम आएगी आपके बहुत ज़्यादा। गोल्ड धारण भी कर सकते हैं। ये रवि की उंगली है, इसे रवि की उंगली कहते हैं, सूर्य की उंगली कहते हैं। इसमें कोई भी गोल्ड का छल्ला या तांबे का छल्ला आप रविवार के दिन जरूर पहने। आपके सूर्य पर भी असर आएगा, आपके शरीर के ऊपर भी इसका लाभ मिलेगा। एक उपाय और, आदित्य हृदय स्तोत्र विजय प्राप्त कराता है। भगवान श्री राम ने रावण के वध से पहले आदित्य हृदय स्तोत्र पढ़ा। ऋषि अगस्त्य जी ने उनको दिया रावण की असफलता के लिए और श्री राम जी की सफलता के लिए, यानी कि विजय के लिए। तो आज जो ये कोरोना वायरस पूरे विश्व में फैल रहा है, आप कम से कम प्रयास करें रविवार के दिन। वैसे तो अब हर दिन रविवार बन चुका है, संडे है, सब अपने घर पर ही हैं, संडे हो मंडे हो, सब अपने घर पे हैं और रहना भी चाहिए। इस लॉकडाउन का मतलब यही है कि हम पूरा पूरा का पूरा हम अपना सहयोग दें और अपने घर पर ही हम सब लोग रहने का प्रयास करें और हमसे जिसकी जो मदद बन सकती है उसे करने का भी प्रयास करें। आदित्य हृदय स्तोत्र या तो प्रतिदिन, नहीं तो आप अपनी राशि के हिसाब से हर संडे, चार संडे हैं इस महीने में, चार के चार संडे सुबह सुबह आदित्य हृदय स्तोत्र एक बार या तीन बार ज़रूर पढ़ें। भगवान राम को विजय प्राप्त हुई इसे पढ़ के, हमें भी विजय प्राप्त होगी, हमें भी भगवान राम जी की और सूर्य नारायण की कृपा प्राप्त होगी और इस बीमारी पर विजय प्राप्त होगी। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं कि आप मेडिकल साइंस की लापरवाही बरतें, नहीं। जो मेडिकल साइंस के हिसाब से, जो मेडिकल के हिसाब से जो भी देख रेख है, रख रखाव है, जो भी है, वो आप सारा काम करते रहिएगा। लेकिन उसके साथ साथ अगर आप थोड़ा आध्यात्मिक के रूप में भी इस प्रकार की चीज़ें करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा। हमारे शास्त्रों में आदित्य हृदय स्तोत्र की बहुत महिमा बताई गई है। और देखो भाई, हम में से ऐसे बहुत लोग हैं कि कम से कम भगवान की प्रार्थना तो हम विश्व के लिए कर सकते हैं। ये जो संकट पूरे विश्व के ऊपर मंडरा रहा है, तो कम से कम हमसे कुछ भी नहीं बन सकता, तो हम आदित्य हृदय स्तोत्र इस निमित्त पढ़ें कि हे भगवान सूर्य, हे भगवान श्री राम, ऐसी कृपा करें कि ये बीमारी जड़ से नष्ट हो जाए, पूरे विश्व में खुशहाली आए, पूरे विश्व को अच्छा स्वास्थ्य संवर्धन प्राप्त हो। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु। हम कर सकते हैं ना पूरे विश्व के लिए। और वास्तव में सनातन धर्म में तो ये सबसे प्रमुखता है कि वहाँ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सबका सुख मांगा जाता, सबकी अमन चैन शांति मांगी जाती है। तो आदित्य हृदय स्तोत्र करने से नाना भांति की बीमारियां दूर होती हैं। सूर्य साधना से वास्तव में संक्रामक रोग दूर होते हैं। सूर्य का एक बीजात्मक मंत्र होता है, ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय नमः। ये अनेकों रोगों से लड़ने की इसमें सक्षमता होती है। और फिर वही बात बता देता हूँ कि मेडिटेशन और मेडिकल साइंस, मेडिकल साइंस के जो हिसाब है वो आप, वो भी आप अपनाते रहिए और साथ में थोड़े-थोड़े इस प्रकार के उपाय भी आप करते रहिए, तो दोनों तरफ से आप सुरक्षित रहेंगे, आपको लाभ मिलेगा। गुड़, गुड़ पेट के लिए, संक्रामक रोगों के लिए बहुत अच्छा होता है, उन्हें दूर करता है। तो गुड़ का सेवन अपने भोजन में जरूर करें और गुड़ जो है सूर्य का दान भी होता है। गुड़ का सेवन अपने भोजन में सुबह शाम जितना भी थोड़ा-थोड़ा आपसे बनता है उसे आप ज़रूर करिएगा अपने हिसाब से। जिनको डायबिटिक जो पेशेंट हों वो थोड़ा देख लें अपने हिसाब से। आगे चलें, लाल रंग की चीज़ें, जैसे लाल रंग के खाद्य पदार्थ, गाजर है, टमाटर है, लाल रंग है, सूर्य का उसमें बाहुल्य है, वो ज़रूर आप यूज़ करिएगा। मसूर की दाल है, एक गर्म भी होती है, गर्म होती है काफ़ी मसूर की दाल, तो मसूर की दाल, लाल लाल दाल जो होती है मसूर की, कटी हुई कटी हुई दाल, जैसे पूरा दाना होता है ना उसका हाफ दाना कटा हुआ मिल जाता है, बहुत अच्छे से उसे बनाइए, बहुत पका करके उसको अच्छे अच्छे तरीके से बनाइएगा, और वो बिल्कुल ही जब बिल्कुल जैसे कढ़ी जैसी होती है, कढ़ी जैसी बन जाए, आप उसमें हल्का सा घी डाल करके परोसिए और रोटी के साथ उसको यूज़ करिएगा, तो इसमें सूर्य की दाल भी आ गई और निरोगिता भी आ गई। सूर्य धूप, धूप स्नान जरूर करिएगा, सन स्नान जरूर करिएगा, इससे भी आपके शरीर में विटामिन डी की पावर आती है। और जब आप धूप में बैठे हों, आपके पास यदि पंचमुखी रुद्राक्ष है या दसमुखी रुद्राक्ष है या कोई भी रुद्राक्ष है, उसे अपने दाहिने हाथ पर रखें और उसे पहिए की तरह चलाएं और मनी मन एक मंत्र ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः जपते रहिए। आपके हाथ के पॉइंट खुलते हैं। एक्यूप्रेशर एक्यूपंचर की पद्धति होती है, बॉडी के अंदर जो रक्त कोशिकाएं हैं शुद्ध होती हैं, रक्त का अच्छे से संचरण होता। रुद्राक्ष के अंदर वास्तव में एक विद्युत पावर होती है, एक मैग्नेटिक पावर होती है, उसका असर भी हमारी बॉडी के ऊपर आता। और सूर्य का जो रंग है लाल है, उसकी जो वस्तुएं हैं दान वाली, जैसे लाल वस्त्र है, गुड़ है, गेहूं है, घी है, गाजर है, टमाटर है, लाल रंग की कोई भी दाल है, तो आप किसी ज़रूरतमंद को दे भी सकते हैं। और इस समय हमें एक दूसरे की हेल्प भी करनी चाहिए। तो एक पंथ अनेकों काज हो जाते हैं। तो मेरे दर्शकों, इन उपायों में से जो भी आपको लगा हो, बस दो चीज़ें तो ज़रूर ध्यान रखें। सूर्य स्नान जरूर करें, रुद्राक्ष नहीं भी है तो सूर्य के सामने पाँच दस मिनट दिन में किसी भी समय बैठ करके ओम ह्रीम ह्रीम सूर्याय नमः, ये रोगों को दूर करने वाला मंत्र है, इसे जरूर पढ़ें। और आदित्य हृदय स्तोत्र यदि आप पढ़ नहीं पाते हैं तो गूगल पे सर्च करके उसकी ध्वनि आपके घर में सुबह सुबह चलनी चाहिए। और एक लोटा जल सूर्य को जरूर दीजिएगा। लाल रंग के कपड़ों का प्रयोग करें, जैसे पिल्लोज कवर हैं, बेड शीट्स हैं, सूर्य के दिन, रविवार के दिन। और यदि कोशिश करें सुबह सुबह दो घंटे तक प्रयास ये करें, सूर्य निकलने के दो घंटे तक नमक का प्रयोग रविवार के दिन ना करें। बस इन उपायों में से जो भी मेरे दर्शकों को आपको अच्छा लगे आप ज़रूर करिएगा। आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आपकी राशि का प्रभाव, आपके ग्रहों का प्रभाव भी आपके ऊपर शुभ लाभ में परिवर्तित होगा। हमने मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक के सभी राशियों के उपाय बताए हैं अप्रैल महीने के। आपकी हो, आपके मित्रों की हो, किसी की भी हो, उन्हें बताइए, वो भी इस समय घर बैठे बैठे इन उपायों को करेंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। आशा करता हूँ मैंने जो इसमें उपाय बताए हैं किसी न किसी को ये उपाय लाभान्वित ज़रूर करेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं और अगले महीने के, मई महीने के जो उपाय आपकी राशि के होंगे वो एक अलग अंदाज में आपको सुनने और जानने को मिलेंगे। नमस्कार।
मैं स्टूडेंट हूँ तो मैं शाम के टाइम में ट्यूशन जाती हूँ, पढ़ती हूँ, तो आपका प्रोग्राम कभी कभार मिस कर देती हूँ। तो मम्मी ने मुझे एक मंत्र सिखाया था, जब से मैं वो बोलने लगी हूँ ना, एक पॉजिटिविटी मेरे अंदर आई है। मतलब ये मंत्र के बाद मैं डेली इसका जाप करती हूँ 21 बार, सुबह शाम दोनों टाइम, तो मुझे बहुत पॉजिटिविटी मिलता है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।